Hey everyone, welcome back. So आज के वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से हम हमारे Power BI dashboard और दैट में भी Power BI report जो हमने बनाए हैं उसमें रियल टाइम डेटा को शो करवा सकते हैं, और वो भी without clicking on the refresh button और without creating any scheduler on the Power BI server. Okay, so in short, here we are going to learn about how we can create a real-time report or a dashboard in Power BI using the SQL data. Okay, remember one thing here, real time means exact time, यानी कि जैसे ही न्यू डेटा SQL server के टेबल में इंसर्ट, अपडेट या फिर डिलीट होगा, विद इन वन सेकेंड वो हमारे Power BI डेस्कटॉप के जो रिपोर्ट है उसमें या फिर वो रिपोर्ट या फिर dashboard जिसको हम हमारे Power BI server पे पब्लिश किए हैं उसमें वो डेटा इमीडिएटली शो होने लगेगा। ओके, तो इससे बोलते हैं हम live streaming data using Power BI, right? So let's see how we can do this. Alright, तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये है मेरा SQL database. ओके, और इसमें मैं एक डेटाबेस क्रिएट करने वाला हूँ जिसका नाम है लाइव डेटा। ओके, तो क्रिएट डेटाबेस लाइव डेटा, इसमें इसको सिलेक्ट करते हैं और एग्जीक्यूट करते हैं। तो यहाँ पे मेरा डेटाबेस सक्सेसफुली क्रिएट हो चुके हैं, देख पा रहे हैं, ठीक है। देन हम क्या करते हैं, इसको यूज़ करते हैं। ओके, देन हम उसमें एक टेबल बनाते हैं जिसका नाम है स्टूडेंट। ओके, और उसमें ID, name, phone number and address, ये चार फील्ड उसमें हम डालते हैं, ठीक है। इसको हम इस टेबल को क्रिएट करते हैं, तो टेबल क्रिएट हो गया, ठीक है। देन हम इसको देखते हैं कि ये टेबल हम लोग का क्रिएट हुआ कि नहीं। तो यस, टेबल क्रिएट हो चुका है। अभी हम इसमें इंसर्ट करते हैं 1 2 3 4 5, 5 रो इसमें इंसर्ट करते हैं, ठीक है। तो जैसे ही इंसर्ट करते हैं हम लोग का डेटा यहाँ पे आप देख पा रहे हैं टोटल 5 रो है जो कि इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। फिर से देखते हैं, select star from student. Okay, तो ये है मेरा स्टूडेंट टेबल जिसमें 1 2 3 4 कॉलम्स है और उसमें टोटल 5 रिकॉर्ड इंसर्टेड है, ठीक है। तो ये टेबल को हम क्या करेंगे, हम हमारे Power BI में इंपोर्ट करेंगे, ठीक है। So let's go to the Power BI, okay, then click on get data, then SQL Server, alright, and यहाँ पे हम हमारे सर्वर का नाम डाल देंगे। तो हम लोग का सर्वर का नाम क्या है, यहाँ पे आप जैसे देख के देख पा रहे हैं N C A one six seven triple zero eight, ये है हम लोग का सर्वर का नेम। ओके, तो यहाँ पे हम सर्वर का नाम डाल देते हैं M C A one six seven triple zero eight. Okay, ये तो हम लोग का डेटाबेस का नाम ये ऑप्शनल है, ये अभी नहीं डालेंगे, ठीक है ना। तो रिमेंबर वन थिंग, यहाँ पे आ, हम क्या देखने वाले हैं, हम लाइव डेटा स्ट्रीमिंग को देखने वाले हैं, यानी कि हम लोग का जो डेटा है वो लाइव रहना चाहिए, राइट। एग्जैक्टली जैसे ही डेटा इंसर्ट होगा वो हमारे रिपोर्ट में वो रिफ्लेक्ट होना चाहिए, राइट। तो हमको क्या करना पड़ेगा, इन दोनों में से हमको हमेशा डायरेक्ट क्वेरी को सिलेक्ट करना पड़ेगा अगर लाइव डेटा स्ट्रीमिंग में आपको डेटा देखना है तो, ठीक है। तो डायरेक्ट क्वेरी में सिलेक्ट करो, देन क्लिक ऑन ओके। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हम लोग का जो सर्वर है M C one six seven triple zero eight में दो ठो डेटाबेस है और हम जो डेटाबेस बनाए थे वो कौन सा है, लाइव डेटा, राइट। तो यहाँ पे क्लिक करो, यहाँ पे क्लिक करने के बाद उसके अंदर जो भी टेबल्स है वो सारे दिख जाएगा। तो हमारे पास स्टूडेंट नाम के जो टेबल था वही है, एक ही, ठीक है। तो इसको सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमको डेटा सारे रिफ्लेक्ट होने लगेगा। One two three four five rows है, चार कॉलम्स है, okay. Then click on load, ठीक है। तो लोड होने के बाद आपको देखने के लिए मिलेगा कि ये तीनों में से ना यहाँ पे दो दिखेगा, ये वाला और ये वाला। हम लोग को डेटा शो होने के लिए जो ऑप्शंस है ये यहाँ पे हमको नहीं दिखेगा, क्योंकि हम जो डेटा है सीक्वल सर्वर से हम उसको कौन से मोड पे ले आ रहे हैं, उसको हम डायरेक्ट क्वेरी के थ्रू से लेके आ रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे हमको ये टेबल को शो करने के लिए ये ऑप्शन जो है ये हमको अभी नहीं दिखेगा, राइट। इंपोर्टेड सक्सेसफुली। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हम लोग के पास दो ही ऑप्शंस है, एक है रिपोर्ट और ये है रिपोर्ट और ये है हम लोग का model, data modelling part, right. तो जैसे ही डेटा मॉडलिंग पे क्लिक करोगे आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा आपका जो टेबल है वो यहाँ पे दिखने के लिए मिलेगा और उसके ऊपर जो कलर है ना ये ब्लू कलर का रहेगा। और यहाँ पे देख पा रहे हैं स्टोरेज मोड क्या है, डायरेक्ट क्वेरी। तो जब भी, भी आप कोई भी टेबल को डायरेक्ट क्वेरी मोड में इंपोर्ट करते हैं, यानी कि डायरेक्ट क्वेरी मोड के थ्रू से लाते हैं, तो उसका जो टेबल है ना उसका ऊपर का जो कलर है वो ब्लू कलर का आ जाता है। तो उससे पता चल जाता है कि आपको ये जो टेबल है वो इंपोर्ट मोड में है या फिर डायरेक्ट क्वेरी के मोड पे है, ठीक है। Alright, then go to the report, okay. Then हम क्या करेंगे, हमारा जो टेबल है ये यहाँ पे देखो इंपोर्ट हो चुका है सक्सेसफुली। यहाँ पे भी चार कॉलम्स हैं, ऑलराइट। तो हम क्या करेंगे, एक सिंपल सा टेबल यहाँ पे बनाएंगे। तो यहाँ पे टेबल को सिलेक्ट करते हैं, देन इसमें हम ये टेबल में जितना भी डेटा है उसको वहाँ पे डाल देते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ID, then name, then phone number and then address डाल देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखना आपका डेटा जो है वो यहाँ पे शो हो। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हम लोग का जो डेटा है वो यहाँ पे सारे दिख रहा है, राइट। तो हम क्या करते हैं, इसका टेक्स्ट का साइज़ थोड़ा बड़ा कर देते हैं ताकि आपको अच्छे से दिख पाए। इसको हम थर्टी कर देते हैं, वैल्यूज़ देन कॉलम हेडर को भी यहाँ पे भी हम थर्टी कर देते हैं, ठीक है।
ओके, <clears throat> तो ये है हम लोग का टेबल। ओके, और टोटल ये जो है, ओके, ये हम लोग को ऐसे क्यों दिख रहा है, ये वन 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 इसलिए दिख रहा है क्योंकि ये आईडी जो है ना, आईडी कॉलम जो है, इसको हमको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे काउंट नहीं, यहाँ पे डोंट समराइज करना पड़ेगा। ऑलराइट, ओके डन। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं हम लोग का जो आईडी है वन टू थ्री फोर फाइव के तरह से एक सीक्वेंस में दिखाई दे रहा है। ऑलराइट, ओके, तो इसको थोड़ा अरेंज कर लेते हैं ताकि आपको अच्छे से पता चल सके। ऑलराइट, तो यहाँ पे पाँच रिकॉर्ड है, राइट, यानी कि पाँच ठो रो है। इसमें टेबल को थोड़ा आ, उसका बॉर्डर दे देते हैं ताकि थोड़ा अच्छा दिखेगा, बॉर्डर विजुअल, और उसका शेडो को ऑन कर देते हैं। ओके, तो अभी हमारा जो सीक्वल सर्वर है उसमें टोटल कितना रो है, ये स्टूडेंट टेबल में पाँच रो है, ठीक है। और वही सेम चीज़ Power BI डेस्कटॉप पे भी रिफ्लेक्ट हो रहा है, राइट। तो <clears throat> तो अभी हम क्या चाहते हैं, जैसे ही सीक्वल सर्वर पे एक नया रिकॉर्ड इंसर्ट होगा, ओके, वो डेटा हम लोग का जो Power BI रिपोर्ट है यहाँ पे इमीडिएटली शो होने लगेगा। ओके, और उसके अलावा हम ये भी चाहते हैं कि जैसे ही ये रिपोर्ट को पब्लिश करेंगे तो वहाँ पे जो रिपोर्ट बनेगा ना, उसी पे भी हम लोग का जो नया रिकॉर्ड यहाँ पे इंसर्ट हुआ होगा वो भी वहाँ पे शो होने लगेगा। ये हमारा दोनों रिक्वायरमेंट है अभी। ओके, तो उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, हमारे पास एक ऑप्शन होता है, जैसे कि ये हम लोग क्या कर रहे हैं, डायरेक्ट क्वेरी मोड में कर रहे हैं, राइट। तो जैसे ही पेज पे सिलेक्ट करोगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन है format your report page, right. तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा पेज रिफ्रेश, राइट। तो ये पेज रिफ्रेश पे आप क्लिक करके यहाँ पे भी आप अपना जो पेज है उसको रिफ्रेश कर सकते हैं ऑटोमेटिकली, ठीक है। यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं जैसे कि ऑटो पेज रिफ्रेश, और यहाँ पे आप जितना टाइम चाहिए, ये मिनट में भी है और सेकंड पे भी है, सेकंड, मिनट, आवर और डेज। जैसे ही आप यहाँ पे चूज करेंगे उसी हिसाब से आप, आपका जो पेज है ना वो रिफ्रेश होगा और आपका जो डेटा है वो यहाँ पे रिफ्लेक्ट होने लगेगा, ठीक है। तो इसको सिलेक्ट करने से क्या प्रॉब्लम होता है ना, जब आप इसको पब्लिश करेंगे ना, इसमें कोई भी टाइम अगर सेट करते हो आप, यहाँ पे अगर दो सेकेंड, एवरी टू सेकेंड पे हम चाहते हैं कि हम लोग का जो रिपोर्ट है वो रिफ्रेश हो, ठीक है, टू सेकेंड करते हैं, तो इसको मैं ऑन कर दूंगा। ऑन करने के बाद इसको क्लोज करते हैं, तो जैसे ही मैं इसको सेट करता हूँ ना, वो क्या होता है, हम लोग का जो डेटा है यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो रिफ्रेश होने लगेगा। जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे दिखाता हूँ, यहाँ पे देखो इसमें एक नया रिकॉर्ड इंसर्ट कर लेते हैं, ठीक है, कंट्रोल भी, और यहाँ पे हम डाल देते हैं, इसको चेंज करते हैं सिक्स, और ये मैं डाल देता हूँ N I R, okay, कुछ भी डाल दो। यहाँ पे एक नया रिकॉर्ड इंसर्ट कर दो और ये पटना कर देता हूँ, ठीक है। तो जैसे ही ये नया रिकॉर्ड यहाँ पे इंसर्ट होगा ना, अभी देखो यहाँ पे वन रिकॉर्ड इंसर्टेड है, तो और उसके बाद हम इसको सिलेक्ट करके देखते हैं, वो नया रिकॉर्ड यहाँ पे देखो इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। और मैं जैसे ही Power BI पे क्लिक करूँगा, यहाँ पे देखो वो डेटा यहाँ पे भी आ चुका है, right, N I R and Patna, right. तो ये क्यों आया? क्योंकि हम लोग पेज रिफ्रेश यहाँ पे डाले हुए हैं। पेज रिफ्रेश में क्या डाले हैं, एवरी टू सेकेंड पे हम चाहते हैं कि हमारा जो पेज है वो रिफ्रेश हो और उसी हिसाब से हम लोग का जो डेटा है वो यहाँ पे भी शो होना स्टार्ट हो जाए, ठीक है। इसीलिए हम पेज रिफ्रेश यहाँ पे डाले हैं और उसका टाइमिंग जो है टू सेकेंड में सेट किए हैं, ठीक है ना। लेकिन इसमें क्या प्रॉब्लम होता है ना, इसको जब पेज रिफ्रेश का जो यहाँ पे टाइमिंग है ना, इसको सेट करने के बाद जब आप पब्लिश करेंगे ना, तो पब्लिश करने के टाइम पे क्या होता है, जैसे कि मैं दिखाता हूँ। तो मैं यहाँ पे पब्लिश पे क्लिक करता हूँ, ओके। तो पब्लिश में क्लिक करने के बाद आपको दिखाएगा कि do you want to save your changes, yes, save करते हैं इसको पहले। तो मैं इसको डेस्कटॉप पे डालता हूँ और ये लाइव डेटा, लाइव डेटा के नाम से मैं सेव करता हूँ और आज के डेट जो है थर्टीएथ, ओके, बस इतना ही, इतने पे सेव करते हैं। तो ये सेव कर देते हैं, ठीक है। तो ये सेव हो गया। उसके बाद अभी हमको यहाँ पे मांगेगा कि यहाँ पे साइन इन करने के लिए ऑप्शन मांगेगा, क्योंकि ये साइन इन नहीं है ना, तो पब्लिश करने से पहले आपको यहाँ पे साइन इन करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जो ईमेल आईडी है, जो power B I dot com पे लॉगिन है, वो यहाँ पे डालना है। तो मेरा ईमेल आईडी यही है, Deepan dot Patel dot T C S at the rate computer for you dot com, okay. Then click on continue. Then यहाँ पे आपको मांग रहा है कि sign in to your account, तो ये है मेरा T C S, okay. Then यहाँ पे मैं पासवर्ड डाल देता हूँ अपना, और right, then click on sign in, okay. तो यहाँ पे देख पा रहे हैं कौन सी वर्क स्पेस पे वो रिपोर्ट हम पब्लिश करना चाहते हैं। तो मेरे पास अभी मैं दूसरा कुछ भी वर्क स्पेस नहीं बनाया है, तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट my work space में डालता हूँ, सिलेक्ट। तो जैसे ही यहाँ पे सक्सेसफुली पब्लिश होगा, राइट, तो उस टाइम पे आपको ये मैसेज आपको मिलेगा, ठीक है, your refresh interval might change, okay. यहाँ पे हम क्या डाले थे, पेज रिफ्रेश में एवरी टू सेकेंड पे हम लोग का जो रिपोर्ट है वो चेंज होना चाहिए। हम इसी हिसाब से हमारा हमारा जो पेज है उसको क्या किए थे, सेट किए थे, राइट। बट यहाँ पे ये लिखता है the refresh interval on this report might change depending on the system performance, if you need it to be consistent upgrade to premium. ये हमको जो नोटिफिकेशन है वो हमको यहाँ पे शो हो रहा है, राइट। बट हम नहीं चाहते हैं कि हम प्रीमियम ले, हम चाहते हैं कि हम, हम चाहते हैं हम लोग का जो प्रो वर्जन है उसी में ही हम लाइव डेटा स्ट्रीमिंग करना चाहते हैं, ओके। तो वो कैसे कर पाएँ उसको मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, ठीक है। तो यहाँ पे गॉट it पे क्लिक करते हैं, ठीक है ना।
तो उसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, हम सबसे पहले क्या करेंगे, मार्केट प्लेस में जाएंगे, ओके, यानी कि गेट मोर विजुअल। तो यहाँ पे जाने से पहले आपको यहाँ पे साइन इन करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑलरेडी हम साइन इन है, तो यहाँ पे गेट मोर विजुअल पे क्लिक करते हैं और आपको यहाँ पे सर्च करना है एक, अ, विजार्ड जिसका नाम है प्ले एक्सिस, ओके। तो यहाँ पे हमको सर्च करना है प्ले एक्सिस, ओके। तो ये है वो विजार्ड जिसको हमको हमारे Power BI डेस्कटॉप में इंपोर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जस्ट क्लिक करो, then click on this add button, okay. तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि हम जो विजुअल को इंपोर्ट करना चाहते हैं वो सक्सेसफुली इंपोर्ट हो चुका है, ओके। ये है वो wizard, okay. So click on okay. तो ये है हम लोग का प्ले एक्सिस बटन, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हमारा, हम चाहते हैं कि हम लोग का जो रिपोर्ट है ना वो ऑटोमेटिकली रिफ्रेश होता रहे, राइट। हमको ये पेज रिफ्रेश वाला हमको नहीं चाहिए अभी, ठीक है ना, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि हम कोई प्रीमियम, अ, वर्जन लें Power BI का राइट नाउ, ओके। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, हम जो प्ले एक्सिस का जो विजार्ड यहाँ पे इंपोर्ट किए हैं उसको हमारे रिपोर्ट पे ले लेते हैं, ठीक है। तो ये है हम लोग का प्ले एक्सिस, ओके। तो उससे पहले हम क्या करेंगे, एक टेबल क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम मॉडलिंग पे जाते हैं, ठीक है, न्यू टेबल पे क्लिक करते हैं, देन यहाँ पे हम, और यहाँ पे हम एक टेबल बनाते हैं, रिफ्रेश नाम के एक टेबल क्रिएट करते हैं, ओके। और इसमें हम क्या लिखेंगे, एक डेक्स फंक्शन है जिसका नाम है generate series, okay, generate series. तो ये क्या करेगा, हमारे लिए एक टेबल बना देगा जिसमें वन से लेके वन लाख तक डेटा इंसर्ट कर देगा एक कॉलम में, ठीक है। तो यहाँ पे वन, देन यहाँ पे वन लाख डाल देते हैं, और राइट, देन इसको क्लोज कर देते हैं, ठीक है। तो जनरेट सीरीज का काम है कि हम लोग के लिए एक, एक मतलब ये जो टेबल बन रहा है ना रिफ्रेश नाम का टेबल, उसमें क्या होगा, एक कॉलम बनेगा, ठीक है, और उस कॉलम पे वन से लेके वन लाख तक डेटा आ जाएगा, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूँ। तो क्लिक एंटर, तो जैसे ही एंटर करेंगे हम लोग के पास एक टेबल क्रिएट हो जाएगा, ठीक है, जिसका नाम है रिफ्रेश, राइट। तो यहाँ पे हम अभी देखो, अभी यहाँ पे हम क्या किए, एक मैनुअली एक टेबल क्रिएट कर दिए, राइट। तो यहाँ पे देखो अभी हमको तीनों देखने के लिए मिल जाएगा। आगे से क्या देखने के लिए मिल रहा था, only report and data modelling part, data वाला पार्ट नहीं था, राइट, क्योंकि वो हम लोग का क्या है, ये है हम लोग का लाइव डेटा, राइट। और इसको हम क्या किए हैं, खुद क्रिएट किए हैं, राइट। तो ये अभी हमारा वो टेबल को देखने के लिए ये वाला ऑप्शन एनेबल हो चुका है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो, अभी यहाँ पे मैं जैसे क्लिक करता हूँ ना, ओनली रिफ्रेश को देख पाऊंगा, स्टूडेंट को यहाँ पे देख नहीं पाऊंगा क्योंकि ये लाइव है, राइट। तो रिफ्रेश टेबल जो है ना, उसमें क्या है, वन से लेके वन लाख तक डेटा इंसर्टेड है, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे देख पा रहे हैं, राइट। तो ये क्या, ये जनरेट सीरीज हम लोग के लिए एक नया कॉलम क्रिएट किया है जिसका नाम वैल्यू है और जिसमें वन से लेके वन लाख तक डेटा इंसर्ट किया है, ठीक है। तो इसका काम क्या है मैं दिखाता हूँ आपको।
तो ये है हम लोग का प्ले एक्सिस बटन, राइट। तो यहाँ पे क्लिक करो और उसके बाद ये जो रिफ्रेश टेबल बनाया है ना, उसमें जो एक वैल्यू कॉलम है उसको यहाँ पे फील्ड में ड्रैग कर दो, ठीक है। तो जैसे ही यहाँ पे ड्रैग करते हैं हम लोग का ये प्ले एक्सिस इस तरह से दिखने लगेगा, ऑलराइट। तो, तो जब भी मैं यहाँ पे प्ले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा ना, वो क्या होगा, ये जो वैल्यू है ना ये काउंट होना स्टार्ट कर देगा, one two three four like this. देखो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करता हूँ यहाँ पे वन टू थ्री फोर ऐसे कंटिन्यू हिसाब से काम करता रहेगा। तो प्ले एक्सिस का काम क्या होता है कि प्ले एक्सिस क्या करता है, हम लोग का ये जो रिपोर्ट है ना, ये पेज में जितना भी रिपोर्ट बनाएंगे ना, उसका X axis and Y axis को वो क्या करता है हर एवरी सेकेंड पे, यानी कि एवरी एवरी यहाँ, यहाँ पे जैसे वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, जैसे जैसे ये नंबर बढ़ते जाएगा ना उसी हिसाब से हम लोग का जो रिपोर्ट का जो एक्स एक्सिस है एंड वाई एक्सिस है उसको क्या करता है वो रिफ्रेश करता रहता है, राइट, ऑटो रिफ्रेश है। तो उसके लिए हम यहाँ पे भी क्लिक करके यहाँ पे हम, आ, यहाँ पे जाके इसको एनिमेशन सेटिंग में जाके ऑटो स्टार्ट में ऑन कर, ऑटो स्टार्ट को ऑन कर देते हैं और लूप को भी स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। यानी कि जैसे ही वन से लेके वन लाख तक ये काउंट होना ख़त्म हो जाएगा, फिर से क्या होगा, फिर से वन से वन लाख फिर से काउंट होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये रिपीटेड प्रोसेस में रहेगा। तो हम लोग के जो रिपोर्ट है ना वो ऑटोमेटिकली क्या होगा, उसका जो एक्स एक्सिस है और वाई एक्सिस है वो ऑटोमेटिकली रिफ्रेश होता रहेगा जैसे जैसे ये नंबर बढ़-, बढ़ता जा रहा है, राइट। तो हम लोग को, हम लोग का जो डेटा है ना, जो सीक्वल सर्वर पे जब नया रिकॉर्ड इंसर्ट करेंगे वो ऑटोमेटिकली हमको हमारे रिपोर्ट में हमको दिखने लगेगा, राइट। तो इसको यूज़ करने से क्या होगा, क्या फ़ायदा है इसको यूज़ करने का फ़ायदा ये है कि जब भी हम इसको पब्लिश करेंगे ना, पब्लिश करने के टाइम जो एरर आ रहा था ना कि, अ, आपको प्रीमियम लेना पड़ेगा, अ, अपग्रेड करना पड़ेगा Power BI डेस्कटॉप को, वो वाला एरर यहाँ पे आपको शो नहीं होगा। तो अभी हम क्या करते हैं, सीक्वल सर्वर पे जाके एक नया रिकॉर्ड यहाँ पे इंसर्ट करवाते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं सिलेक्ट स्टार फ्रॉम स्टूडेंट में अभी कितना रो है, टोटल सिक्स नंबर ऑफ रोज है, ठीक है। तो अभी हम एक नया वाला इंसर्ट करेंगे यहाँ पे, control C, then click on enter, sorry, then यहाँ पे कंट्रोल we, ओके, देन यहाँ पे सेवन डाल देते हैं और यहाँ पे ओनली यहाँ पे एक्स वाई जेड डाल देते हैं, ठीक है। यहाँ पे नंबर कुछ भी दे देते हैं और यहाँ पे जो है यहाँ पे उड़ीसा दे देते हैं, ठीक है, ऑल राइट। उसके बाद इसको जैसे ही इंसर्ट करेंगे ना, यहाँ पे जैसे एग्जीक्यूट करेंगे, वन रो इंसर्टेड, राइट। तो अभी हम देखते हैं हम लोग के Power BI जो डेस्कटॉप है, जो रिपोर्ट है उसमें वो अपडेट हुआ है कि नहीं। यहाँ पे देख पा रहे हैं seven X Y Z and Odisha, right. तो ये देखो ऑटोमेटिकली जैसे ही वहाँ पे नया रिकॉर्ड इंसर्ट होगा वो ऑटोमेटिकली हम लोग का रिपोर्ट में देखना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। और एक रिकॉर्ड इंसर्ट करते हैं, कंट्रोल भी, इसको मैं एट कर देता हूँ बस, ठीक है। और ये जैसे कि वैसे रहने दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे ही एग्जीक्यूट करता हूँ वहाँ पे देखो नया रो आ चुका है, ठीक है। तो इसी तरह से क्या होगा, हम जैसे ही नया डेटा हमारे टेबल पे यानी कि सीक्वल सर्वर को जो टेबल पे इंसर्ट करेंगे वो हमको Power BI डेस्कटॉप में जो रिपोर्ट है उसमें शो होना स्टार्ट हो जाएगा। ऑलराइट, तो अभी जब मैं ये जो रिपोर्ट है ना इसको क्या करूँगा, सर्वर पे पब्लिश करूँगा, right. So let's publish the report, okay, and देखते हैं कि ये Power BI सर्वर पे कैसे दिखता है, ठीक है। तो हमको सबसे पहले पब्लिश बटन में क्लिक करना पड़ेगा। तो जैसे ही यहाँ पे पब्लिश बटन में आप क्लिक करोगे आपके सामने ऐसे एक विंडोज़ दिखाई देगा, ठीक है, जिसमें कि आप लोगों को कौन से वर्क स्पेस पे हम लोग का जो रिपोर्ट है उसको हम पब्लिश करना चाहते हैं वो उनमें से हमको सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। लेकिन अभी मेरे पास दूसरा कोई भी वर्क स्पेस नहीं है, ये बाय डिफ़ॉल्ट जो माई वर्क स्पेस है इसी में ही मैं पब्लिश करना चाहता हूँ, ठीक है। तो इसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, देन क्लिक ऑन सिलेक्ट। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि आगे से हमको जैसे एक वार्निंग आ रहा था जिसमें लिख रहा था कि you have to upgrade your Power BI, right, लेकिन इसमें वो प्रॉब्लम हमको दिखाई नहीं दे रहा है, ऑलराइट। और यहाँ पे आप देख पा रहे हैं हम लोग का जो रिपोर्ट है वो सक्सेसफुली सर्वर पे पब्लिश हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करते हैं और डायरेक्टली हम सर्वर पे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं ये है हम लोग का Power BI सर्वर और power bi dot com, okay. तो यहाँ पे हम लोग का जो रिपोर्ट है लाइव डेटा थर्टीथ ये ऑलरेडी यहाँ पे पब्लिश हो चुका है और उसी के साथ ये रिपोर्ट के लिए जो डेटा सेट यूज़ हुआ है वो भी यहाँ पे लाइव हो चुका है, यानी कि पब्लिश हो चुका है, ठीक है। तो जैसे ही मैं यहाँ पे रिपोर्ट पे क्लिक करता हूँ, हम लोग का जो रिपोर्ट है जिसको हम यहाँ पे पब्लिश किए हैं वो यहाँ पे हमको दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि देख पा रहे हैं हम लोग का टोटल एट रिकॉर्ड्स है, ओके। तो हम लोग का जो Power BI डेस्कटॉप पे था जो रिपोर्ट बनाए थे उसमें भी टोटल एट रिकॉर्ड्स है, राइट। तो अभी हम देखते हैं कि हम एसक्यूएल सर्वर पे जो हम लोग का टेबल है स्टूडेंट नाम के, राइट, तो इसमें अभी हमारे पास टोटल कितना है, एट रिकॉर्ड्स है, राइट। तो हम चाहते हैं कि यहाँ पे और दो ठो रिकॉर्ड्स इंसर्ट करें, ठीक है। ये दोनों रिकॉर्ड को मैं इंसर्ट करना चाहता हूँ, row number nine and row number ten. तो मैं देखना चाहूँगा कि ये दोनों रिकॉर्ड को जैसे ही मैं यहाँ पे इंसर्ट करता हूँ वो हम लोग का Power BI डेस्कटॉप पे यहाँ पे और Power BI सर्वर पे जो टेबल है यहाँ पे वो डेटा ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो रहा है या नहीं, राइट, और वो भी immediately, right. So let's see whether it's working और नॉट, ओके. तो एसक्यूएल सर्वर पे जाते हैं, देन ये दोनों रो को हम क्या करते हैं, सिलेक्ट करते हैं, देन यहाँ पे एग्जीक्यूट पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हो दो रिकॉर्ड इंसर्ट हो चुका है, नाइन्थ एंड टेंथ। तो यहाँ पे हम देखते हैं सिलेक्ट करके, यहाँ पे देखो ninth number and tenth number row insert हो चुका है, ठीक है। तो अभी हम देखेंगे ये जो दोनों रिकॉर्ड इंसर्ट हुआ है वो ऑटोमेटिकली Power BI डेस्कटॉप पे आ चुका है कि नहीं, ओके। तो हम Power BI डेस्कटॉप पे चलते हैं। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे देखो यहाँ पे हम लोग का row number nine and row number ten automatically यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है, ठीक है। यानी कि जैसे ही हम हमारे न्यू टू रिकॉर्ड को यहाँ पे इंसर्ट करते हैं एग्जीक्यूट के थ्रू से, वो ऑटोमेटिकली हम लोग का Power BI डेस्कटॉप पे वो दोनों रिकॉर्ड यहाँ पे आपको शो होने लगेगा, ठीक है।
ऑलराइट, सो अभी देखते हैं ये दोनों रिकॉर्ड अभी Power BI सर्वर पे भी ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट हो रहा है या नहीं। Okay, so let's go to the Power BI server. Okay, तो यहाँ पे देखो ये दोनों रो रिकॉर्ड नंबर 9 एंड 10 यहाँ पे भी ऑटोमेटिकली यहाँ पे इंसर्ट हो चुका है, राइट। यानी कि जैसे ही हम लोग का एसक्यूएल सर्वर पे दो रिकॉर्ड इंसर्ट होगा टेबल पे, ओके, वो इमीडिएटली हम लोग का जो Power BI डेस्कटॉप है इसमें जो टेबल है इसमें और हम लोग का जो Power BI सर्वर पे जो हम पब्लिश किए हैं उस रिपोर्ट को, उसी में भी वो ऑटोमेटिकली क्या होगा, रिफ्रेश होके इमीडिएटली वो डेटा हमको यहाँ पे शो होने लगेगा, ठीक है। और यहाँ पे ये दोनों ऑटोमेटिकली ये रिकॉर्ड शो होने का रीज़न ये है कि हम यहाँ पे एक प्ले एक्सिस नाम का एक विजुअलाइजेशन यहाँ पे इंसर्ट किए हैं, राइट। तो ये क्या कर रहा है, हम लोग का जो टेबल है उसका जो एक्स एक्सिस है एंड वाई एक्सिस को ऑटोमेटिकली वो क्या कर रहा है, रिफ्रेश कर रहा है। तो हम लोग का जो डेटा है एसक्यूएल सर्वर पे वो इमीडिएटली एंड ऑटोमेटिकली हम लोग का Power BI desktop and Power BI server पे वो रिफ्लेक्ट हो रहा है। ऑलराइट, तो इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, जो लाइव डेटा स्ट्रीमिंग है उसको हम हमारे Power BI डेस्कटॉप का जो रिपोर्ट है और हम लोग का जो सर्वर पे जो रिपोर्ट हम पब्लिश किए हैं वो दोनों पे हम इमीडिएटली वो न्यूली इंसर्टेड रिकॉर्ड को यहाँ पे हम रिफ्लेक्ट करवा सकते हैं। ऑलराइट, सो आई होप ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगा। सो प्लीज़ अगर आपको अच्छा लगा तो don't forget to share, subscribe and like our channel. तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।